कि देखिए और इससे जो पहले हम लोगों ने किया था वह नन्ना संगितकार का चलिचित्रन किया था तो अगर आप लोगों नहीं किया तो कर लीजिएगा उसके बाद दीबदान का भी मैं जो हो जो है सारा लौकोशन डाल दिया हूं तो देखिए यहां पर देख सकते हैं आ देखिए नना संगितकार के लिए कक हैं रिए संग्ष नोल प्रुश्कार्राट करने वाले पॉलन के पर्थम लिककदे ननना संगितकार सिर्दैने को ठूप्धएय के लिएवाली में कहानी यह कहानी नहीं कहानी बहुत हिसनीoka पर्मुखहा जैन नामक एक बालक है उसे संगीत से अपार प्रेम रहता है वह संगीत से इतना प्रेम करता है कि संगीत के कारण उसे अपने जान से हाथ धोना पड़ता है तो देखिए उसके बाद दूसरा में आप में आप लो लिखेगा जये जन हुआ था ओर वह भूत बहुत न कHappy बचने में देशा भीन था उसे परुरसी परोवसी होते हैं मतलब जैसे 3 हैं उनका तो बोड़िया कि बच्चे का यह ब्लैक पेंसे यह ब्लैक अडिकलर क्या रूप में ब्लैक Penal से लिख तो बच्चे का फॉरण फॉरण ही नामंकरन और अनामंकरन करना होगा दूसरे किस्तिरी बोली मेरे खायल से मतलब वह लोग बाता आपस में कर दा तो यह पादरी के आने तक भी नहीं बचेगा मतलब उसको अंदेश आता कि बहुत कमजोर है यह जल्दी ही डेट कर जाएगा किन्तो उसे इस दुनिया में रहना था हुआ कुछ नहीं भले ही पतला था किन्तो दीर दीरे ठीक होता गया पॉलेंड के अनुसार जब वह चार वर्स का था यह दिखिए फिर ब्लैक पेंसल लिए तो आप लोग को ब्लैक पेंसल चार वसका होने पर उसे कुटिया के छत प में पपिया करके दो उसके घर में या हो तो उसके जलता है नहीं बहते नहीं देखिनी नहीं ले आपल दिखेंक तक अंटा लेटा तहो वे उसी में उसे में खो जाता था क्योंकि जब घंटा की आवाज तॐ उसके दून में खो जाता यहां तक की यहां तक कि अपने मित्रों के साथ जब बकडियां चुराने जाता था और लगड़ी चारके आता था कि यह पीर पर अ कईसी तो संगीत कैसी मदूरतान थी यहां करता था हर वक्त वह संगीत के विशाय में बाते करता रहाता घास के सच्क्रहट तक में खो जाता इसलिए आखिरकार पुरोसियों ने उसका नाम ही रख दिया संगितकार जेन को की जीवन की पहलू था यह मतलब यह एक जीवन का पहलू था दूसरा पहलू के बारे में बात करें देखिए हैंरी सेंग वीच जेन को के जीवन के संगर्स की बहुत ही मदूर से वर्णन किया लेखक ने जैनकों के बारे में लिखा है जारे के दिनों में वह सिगड़ी के पीछे दुबक कर बैठ जाता और ठंडे ठंड के मारे रोने लगता अकसर भूग भूग से भी लगता क्योंकि मा कई बार बार अलमारी अडब्बे में खाने के लिए कुछ नह से नहीं मिलता इसलिए दिन बर दिन वह पतला होती जा रहा था आके हर वक्त चुकर्णी और आस्वों से भड़ी रहती थी और देके उसका आखे जो चाती और गाल जो होता था वो देखे गला धाल धस्ते अधस्ते जा रहा था उसकी सारेडिक स्थिति बहुत खड़ा थी ठीक उसी के तरह उसका संग्रा सारंगी का था तो जो सारंगी का स्थिति था वही जैनको कभी स्थिति था उसने एक दिन अच्छा वायलन देख लिया उससे असपर समात करने के चलते उसकी जान ले लिए अभी कि वह जैसे वालन देखा था उसको वह क्या करना चाहता था लेकिन जब घर का देखवाल करने वाला था सिपाई उसने देखा कि सोचा कि यह चोर है और उसके बाद वहां पर जो जद्सा बैठा हुआ था उसने बोला कि इसको जो डंटा लगा के छोड़ दो और इतना जोर से सिपाही डंटा लगाया कुछा वहीं मौत हो जाता है इसमें यह लिखना नना संगितकार कहानी हमें यह संदेज देती है कि पर सिद्धी पाद चुके कलाकार का गुंगान तो सभी करते हां जो मतलब बड़ा हो गया कलाकार उसका सभी गुंगान करते हैं किन्तु प पास पैसा नहीं है तो कदर करना तो दूर छोड़िये उसकी उपेक्षा किया तो छोड़ दिया कोई काम का नहीं है हर समय नना संगितकार जैसे परतिवा परतिवावान लड़के की चाहत अपने जान से मुलित चुका आता है लेकर अपने बातों को साफ साफ रख साफ पास नंबर पुरा कपुरा में जागा